हेलो दोस्तों दिस इस नरसिंग मेरागीन, हाउट इंदिकेटिग चैनल में आप सभी का स्वागत है कुस लोग अपना login पासवर्ट भूल चुके हैं, कुस लोग अपना transaction पासवर्ट भूल चुके हैं, वो transaction नहीं कर पा रहे हैं, login तो कर ले रहे हैं, लेकिन transaction नहीं कर पा रहे हैं तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले आप लोग को करना किया है आप लोग को पंजाब नेशनल बैंक की ओफिसियल इंटरनेट बैंकिंग वेबसाइट में आ जाना है जो कि है netpnb.com इसका भी लिंक में आप सो भी लोग को वीडियो के डिस्क्रिशन दे रहा हूँ आप लोग एंटर कर देता हूँ जैसे ही आप लोग अपनी यूजर आईडी को एंटर करेंगे उसके बाद आप लोग के पास यहाँ पर एक option आता है continue का आप लोग यहाँ पर से continue पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर से देखिए आप लोग के पास एक option आता है forget password का तो सबसे पहले आप लोग को अपना यूजर नेम डालके continue करना है उसके बाद forget password में क्लिक करना है तो जैसे आप लोग forget password पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद यहाँ पर देखिए आप लोगों से आपका user ID को दुबार से एंटर करने के लिए बोल रहा है आप लोग यहाँ पर से अपना user ID को दु एंटर करना होगा तो यहां पर देखिए one time password आ चुका होगा तो आप मैं क्या करूँगा आपर से उस password को इसमें डाल के इसको continue पर क्लिक करूँगा मैंने यहां पर से OTP डाल दिया आप मैं यहां पर से continue पर क्लिक करने के बाद यहां पर से देखिए अब आप लोग को क्या कर के पैसा निकालते हैं वह वाला पिन आप लोगों को यहां पर एंटर करना पड़ेगा और फिर कंटिन्यू पर क्लिक करना पड़ेगा तो मैं यहां पर से जो डिटेल्स हैं उसको एंटर कर देता हूं तो यहां पर से देखिए मैंने डिटेल्स जो हो सारी डाल दी है अब मैं यहां पर से continue पर click कर देता हूं तो यहां पर से दिखिए आप आप लोग के पास option आ चुका user access credential का अगर आप लोग को अपना login password को change करना है तो आप लोग यहां पर से इसको check कर लिजिए और अपना नया login password को यहां पर enter कर दीजिए और उसको verify कर दीजिए और अगर आप लोग को transaction password को change करना है तो आप लोग यहां पर से इसको check कर लिजिए और अपना transaction password नया वाला यहां पर create कर लिजिए और उसको दुबारा से यहां पर डाल दीजिए एंटर करने से पहले आप लोग यहां पर से पढ़ लिजी कि आप लोग को पासवर्ड में क्या-क्या एंटर करना है और क्या-क्या नहीं करना है तो आप लोग इसके साब से अपना पासवर्ड जाओ उसको बना लिजिए मैंने बना लिया है अगर आप लोग एक्जांपल पा पासवर्ट को भी आसानी से चेंज कर सकते हैं घर बैठे बिना बैंक ब्रांच जारी तो अगर आप लोग को एक वीडियो अच्छा लगा और आपके काम आया तो यहाँ पर लाइक बटन में क्लिक करकर इसको जरूर लाइक किजिए और कमेंड बॉक्स मुझे लिखके बताए तो आप लोग के पास नोटिफिकेशन आजाएगा हमारे नए वीडियो का और फिर आप लोग उस वीडियो को सबसे पहले देख सकते हैं तो आप लोग यहाँ पर से घंटी के बटन को जरूर से प्रेस कर लें थैंक्यो फर वाचिंग बाए टेक केर देखते रहिए सीखते यहाँ टो इंदी